दोस्तों गैंगटॉक की वीडियो के लिए बहुत डिमांड आ रही थी लोगों की, तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Gangtok tour के बारे में। जी हाँ, गैंगटॉक कब जाना चाहिए, कैसे जाना चाहिए, बस में कितना खर्चा हो सकता है, ट्रेन से कैसे पहुंच सकते हैं गैंगटॉक तक, फ्लाइट से कैसे जा सकते हैं, फ्लाइट का टिकट कितना रहेगा, कहाँ पर स्टे करना चाहिए, होटल के चार्जेस कितने रहेंगे, खाने की व्यवस्था वहाँ पर कैसी रहेगी, कहाँ कहाँ घूमने जा सकते हैं, नाथुला पास कैसे जाएँ, कितना खर्चा होगा, और changu lake कैसे जाएँ, वहाँ पर कितना खर्चा हो सकता है, जो लोकल कन्वेंस होता है टैक्सी का या लोकल जो भी किराया खर्च होता है वो कितना हो सकता है, किस जगह हमें होटल लेना चाहिए, नेटवर्क वहाँ पर कौन सा अच्छा काम करता है, गैंगटॉक में जो रोपवे चलती है उसका कितना चार्जेस रहेगा। बहुत सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए आए हैं तो पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेंगे टूर प्लान से रिलेटेड बहुत अच्छे अच्छे टिप्स और बहुत सस्ते में आपको कहीं का भी टूर आसानी से हमारे चैनल पर मिल जाएगा। देखिए, अगर आप बाई प्लेन आना चाहते हैं यानी फ़्लाइट से आना चाहते हैं तो आप अगर दिल्ली से आते हैं तो आपको बागडोगरा एयरपोर्ट नियरेस्ट एयरपोर्ट रहता है बागडोगरा, वहाँ तक आप आ सकते हैं। इसके अलावा गैंगटॉक में एक दूसरा एयरपोर्ट भी बन चुका है, बट वहाँ पर फ़्लाइट्स अभी कम हैं और मोस्टली वहाँ की फ़्लाइट्स कैंसिल हो जाती हैं क्योंकि वेदर वहाँ पर हमेशा ख़राब बना रहता है। तो ऐसे में नियरेस्ट एयरपोर्ट रहता है बागडोगरा एयरपोर्ट। दिल्ली से अगर आप आते हैं तो चार हज़ार दो सौ पाँच के करीब आपको टिकट लेना पड़ेगा फ़्लाइट का और आप बागडोगरा पहुँच जाएंगे। बागडोगरा से अगर आप गैंगटॉक आते हैं तो बागडोगरा से गैंगटॉक के बीच की दूरी रहती है करीब एक सौ तेईस किलोमीटर। वहाँ पर आपको अगर पर्सनल आप टैक्सी लेते हैं तो तीन हज़ार से चार हज़ार में आपको पर्सनल टैक्सी मिल जाएगी। और अगर आप शेयर टैक्सी से आना चाहते हैं गैंगटॉक तो ढाई सौ से करीब साढ़े तीन सौ के अराउंड वो टिकट बनता है आपको और वो आपको गैंगटॉक पहुंचा देंगे। इसके अलावा अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो आप देश के किसी भी कोने में हैं तो आपको न्यू जलपाईगुड़ी आना पड़ेगा। जी हाँ, न्यू जलपाईगुड़ी देश के अलग अलग बड़े बड़े शहरों से रेल मार्ग से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। अगर आप दिल्ली से न्यू जलपाईगुड़ी आते हैं तो आपको बहुत सारी ट्रेन अवेलेबल हो जाएंगी, जिसमें एक्सप्रेस ट्रेन से लेकर राजधानी एक्सप्रेस तक भी अवेलेबल है। दोनों के चार्जेस मैं बता देता हूं। अगर आप किसी नॉर्मल एक्सप्रेस ट्रेन से आते हैं तो वहां पर स्लीपर का किराया रहता है छः सौ रुपये न्यू जलपाईगुड़ी तक, और थर्ड ए सी का सोलह सौ और सेकेंड ए सी का दो हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये और फर्स्ट ए सी का चार हज़ार पिचासी रुपये बनता है। बट अगर आप राजधानी ट्रेन से आना चाहते हैं तो थर्ड ए सी का किराया रहता है दो हज़ार आठ सौ पंद्रह रुपये और सेकंड ए सी का रहेगा तीन हज़ार नौ सौ पचपन रुपये और फर्स्ट ए सी से अगर आप आते हैं तो चार हज़ार नौ सौ पाँच रुपये का टिकट आपको लेना पड़ेगा और आप दिल्ली से न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन आ जाएंगे। अब न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन से गैंगटॉक तक कैसे पहुंचा जाए? न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन से गैंगटॉक के बीच की दूरी रहती है करीब एक सौ सत्रह किलोमीटर, इसमें लग जाते हैं करीब चार से पाँच घंटे। लेकिन ये चार से पाँच घंटे आपको पता नहीं लगेगा कि कब कट गए, क्योंकि इतने शानदार और आकर्षक नज़ारे आपको देखने के लिए मिलेंगे कि आपको समय का पता ही नहीं चलेगा।
वहाँ से आपको शेयर टैक्सी मिल जाती हैं जिनका किराया रहता है करीब ढाई सौ से साढ़े तीन सौ रुपये पर पैसेंजर। इसके अलावा अगर आप बस से आना चाहते हैं तो न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन से आपको बस स्टैंड आना पड़ेगा सिलीगुड़ी के, जहाँ पंद्रह से बीस रुपये में ऑटो वाला आपको छोड़ देगा। वहाँ से आपको डायरेक्ट बस मिल जाएगी गैंगटॉक की, जिसमें सत्तर से सौ रुपये का टिकट आपका बनेगा और वो आपको गैंगटॉक पहुँचा देंगे। गैंगटॉक पहुँचने के बाद आपको प्रॉब्लम आती है होटल की कि स्टे कहाँ करना है। देखिए, स्टे करने के लिए आपको बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है, क्योंकि ऑनलाइन अगर आप होटल बुक करते हैं तो काफ़ी कंप्लेंट उसमें आ रही थी, उसके लिए मैंने वीडियोस भी बनाई है। ओयो पर ऑनलाइन होटल बुकिंग की और फ्रॉड हुआ, तो उसकी अगर वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आई बटन में आपको वो मिल जाएगी। आप चाहें तो ऑनलाइन कर सकते हैं, आपकी मर्जी, बट अगर आप साइट पर जाकर ऑन the spot booking करना चाहते हैं तो वो भी हो जाएगी। होटल के चार्जेस मैं आपको बता देता हूँ, करीब सात सौ रुपये से लेकर पाँच छः हज़ार तक के होटल आपको मिल जाएंगे। जो भी आपको सही लगे, कन्वीनियंट लगे, सस्ता लगे और परफेक्ट लगे तो वो आप उसको बुक कर सकते हैं। बुक होटल हो गया आपका, आप गैंगटॉक में होटल में पहुंच चुके। अब आती है बात कि कहाँ कहाँ घूमने जा सकते हैं। देखिए, अगर आप बाई प्लेन आते हैं तो आप, मेरा मानना है कि आप शाम तक ही गैंगटॉक होटल में पहुंच पाएंगे। बट अगर आप ट्रेन से आते हैं तो आप आफ्टरनून से पहले गैंगटॉक होटल में पहुंच जाएंगे। तो उस अगर आप बाई ट्रेन आए थे तो आपके पास दिन बच जाता है, आपकी इवनिंग बच जाती है, आप गैंगटॉक में घूम सकते हैं। गैंगटॉक में आप लोकल एरिया आसानी से घूम सकते हैं। उस दिन बहुत सारे जगह हैं वहाँ पर, कसीनो वगैरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ घूमने जा सकते हैं। कुछ लोकल पार्क्स वगैरह हैं, वहाँ भी घूमने जा सकते हैं। और सबसे फेमस एम जी रोड आप घूम सकते हैं नाइट में, इवनिंग में बहुत ज़्यादा खूबसूरत वो रोड लगता है। और वहाँ की खूबसूरती मुझे शायद कश्मीर की खूबसूरती से भी ज़्यादा अच्छी लगती है। एम जी रोड पर आपको शॉपिंग से रिलेटेड सारी चीज़ें मिल जाएंगी, खाने पीने के लिए बहुत अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट, होटल आसानी से मिल जाएंगे। खाने पीने की बात कर ही रहे हैं तो उनकी भी बात कर लेते हैं। चलिए, गैंगटॉक में आपको वेज और non veg, north Indian, south Indian सभी तरह का फूड आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। चार्जेस बहुत ज़्यादा नहीं रहेंगे, नॉर्मल चार्जेस रहेंगे, किसी भी टूरिस्ट प्लेस के अकॉर्डिंग जैसा चार्जेस रहता है वो आपको आसानी से वहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। आप चाहें तो उस दिन लोकल साइट सीइंग भी कर सकते हैं, उसके लिए बहुत सारे ट्रैवल एजेंट आपको गैंगटॉक के एम जी रोड पर ही मिल जाएंगे, उनके ऑफिसेस वहाँ पर बने हुए हैं। आप चाहें तो वहाँ भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तीन सौ रुपये वो चार्ज करते हैं एक मेंबर से, और वहाँ की सात पॉइंट आपको दिखाने वो ले जाएंगे, जिसमें वो आधा दिन खर्च करते हैं और आपको सात अलग अलग जगह गैंगटॉक के घुमा कर ले आएंगे। आप चाहें तो ये कर सकते हैं, या फिर आप रोप वे में जा सकते हैं। जी हाँ, रोप वे गैंगटॉक में चलती है, जो करीब सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होकर शाम को साढ़े चार बजे तक वो ओपन रहता है, पर उसकी सवारी कर सकते हैं। आसपास के गैंगटॉक के नज़ारे आपको देखने के लिए मिलेंगे, जो अपने आप में बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही ऑसम एक्सपीरियंस रहता है। चलिए रोपवे के चार्जेस भी आपको बता देते हैं। एडल्ट का चार्ज रहता है रोपवे में एक सौ दस रुपये, और बच्चों का चार्ज रहता है सत्तर रुपये, और जो बच्चे तीन साल से छोटे हैं उनका कोई चार्ज नहीं लगता है। तो रोपवे को आप एंजॉय कर सकते हैं उसी दिन।
और उसके अलावा अगर हम बात करें नेक्स्ट डे की, तो नेक्स्ट डे आपको प्लान करना चाहिए नॉर्थ सिक्किम का। जी हाँ, नॉर्थ सिक्किम का टूर आप ले सकते हैं किसी भी ट्रैवल एजेंट के थ्रू, जो दो दिन और तीन रात का पैकेज आपका बन जाता है आसानी से। उसके चार्जेस की अगर हम बात करें तो देखिए वहाँ पर चार्जेस रहता है तीन हज़ार से चार हज़ार के समथिंग एक पैसेंजर का। जी हाँ, तो वो आपको गैंगटॉक से लाचुंग यामथांग होते हुए जीरो व्यू पॉइंट तक लेकर जा सकते हैं। लेकिन कुछ travel agent zero view point नहीं ले जाते हैं, वो यामथांग तक ही आपको लेकर जाएंगे। तो मेरा मानना ये है कि अगर आप नॉर्थ सिक्किम का टूर करते हैं वहाँ से, तो आपको जीरो व्यू पॉइंट ज़रूर जाना चाहिए। वो एक ऐसी जगह है जहाँ पे आप चौबीस घंटे पूरे साल बर्फ़ का मज़ा ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा बर्फ़ वहाँ होती है और बहुत सारे एडवेंचरस एक्टिविटी हमेशा वहाँ चलती रहती हैं, पैराग्लाइडिंग से रिलेटेड और बहुत सारी अलग अलग एडवेंचर एक्टिविटी वहाँ होती रहती हैं। और ये बीच का जो भी सफ़र होगा बहुत ज़्यादा अमेजिंग, बहुत ज़्यादा शानदार होगा। बहुत सारे वाटरफॉल आपको देखने के लिए मिलेंगे, बहुत सारी बर्फ़, बहुत कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आप इस टूर को ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप गैंगटॉक आते हैं और ये टूर नहीं करते हैं तो फिर आपकी यात्रा में मज़ा नहीं आएगा। बार्गेनिंग आप उनसे कर सकते हैं थोड़ा रेट को लेकर, और अगर वो जीरो व्यू पॉइंट नहीं ले जाते हैं तो उसमें कुछ एक्स्ट्रा चार्ज सौ दो सौ रुपये एक्स्ट्रा डाल सकते हैं और उनको बोल सकते हैं, कन्विंस कर सकते हैं कि हमें जीरो व्यू पॉइंट भी जाना है, तो वहाँ भी आप ज़रूर लेकर जाइएगा। और इसके अलावा जब आप लाचुंग पहुँचेंगे इस टूर पैकेज में, तो लाचुंग पहुँचने से पहले ही अगर आपके पास प्लास्टिक की बॉटल्स हैं, वाटर बॉटल जो बिस्लरी, किनली वगैरह की बॉटल्स मिलती हैं, अगर आपके पास वो हैं तो वो आपको फेंकनी पड़ेंगी, क्योंकि लाचुंग में plastic bottle specially water bottle allow नहीं है। वहाँ से आप अपने लिए दूसरी वाटर बॉटल ख़रीद सकते हैं जो करीब सत्तर से सौ रुपये के करीब आपको आसानी से वहाँ पर मिल जाएगी। बट अगर आप बिस्लरी या किनली जैसी वाटर बॉटल लेकर जाते हैं तो और आप लेकर पहुंच जाते हैं तो आपको दो सौ रुपये की पेनल्टी भी वहां पर भुगतनी पड़ सकती है। नेटवर्क की अगर हम बात करें तो देखिए लाचुंग के बाद नेटवर्क कोई बहुत अच्छा काम नहीं करता है। बी एस एन एल ही वहाँ पर परफेक्टली वर्क करता है और कभी कभी एयरटेल वोडाफोन भी लुप झुप लुप झुप करता रहता है। तो बी एस एन एल अगर आपके पास है तो B S N L prepaid postpaid आप लेकर जा सकते हैं। इसके अलावा आप दो दिन बाद एक दूसरा टूर प्लान कर सकते हैं नाथुला पास के लिए। नाथुला पास अगर आप टूर प्लान करते हैं तो देखिए उसके बीच रास्ते में एक पड़ती है changu lake. आप चाहें तो गैंगटॉक से changu lake तक का टूर कर सकते हैं, आप चाहें तो गैंगटॉक से नाथुला पास वाया changu lake कर सकते हैं। तो आपके टूर पर डिपेंड करता है, चार्ज अलग अलग रहेगा, सब ट्रैवल एजेंट के थ्रू ही हो पाएगा। और जो भी परमिट वगैरह की टेंशन आपको बिल्कुल भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि नाथुला पास अगर आप जाते हैं तो परमिट आपको लेना पड़ता है, तो वो सारा काम ट्रैवल एजेंट का रहेगा, वो आपको परमिट वगैरह सब करा कर दे देगा और उसी का सारा काम, उसी की सारी टेंशन है, सिर्फ आपको पैसा देना पड़ेगा।
अगर आप changu lake तक जाते हैं तो दो से तीन घंटे का रास्ता रहता है, चालीस किलोमीटर की दूरी रहती है और साढ़े चार सौ रुपये इसमें आपसे चार्ज लिए जा सकते हैं। और अगर आप नाथुला पास जाते हैं तो नाथुला पास करीब गैंगटॉक से पचपन किलोमीटर की दूरी पर रहता है और चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई पर समुद्र तल से नाथुला पास उपस्थित है और बहुत ज़्यादा फेमस है इंडिया में, इंटरनेशनली फेमस है क्योंकि चाइना बॉर्डर नाथुला पास में लगता है और इंडिया चाइना का जो भी व्यापार होता है, जो भी बिजनेस डीलिंग होती है, सारा व्यापार नाथुला पास से ही होता है। परमिट की रिक्वायरमेंट यहाँ पर होती है तो ट्रैवल एजेंट के थ्रू ही आइएगा, वो परमिट आपका आसानी से बनवा देंगे। क्या क्या साथ लेके जाना चाहिए, ये सबसे बड़ा सवाल उठता है कि क्या क्या साथ लेकर जाना चाहिए। देखिए, साथ लेने के लिए सबसे बड़ी चीज़ आपके पास वैलिड आपकी आईडी होनी चाहिए, चाहे तो वोटर आईडी कार्ड हो या आधार कार्ड हो या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो, कुछ भी हो लेकिन लेकर जाना पड़ेगा। इसके अलावा कुछ बहुत सारे फोटोग्राफ आपको पासपोर्ट साइज़ के लेकर जाने पड़ेंगे क्योंकि कई जगह परमिट में आपसे पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो की डिमांड की जा सकती है। अब अगर आप ऑन the spot वहाँ पर फोटोग्राफ खिंचवाते हैं तो वो आपको काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा, तो घर से ही आप कुछ पासपोर्ट साइज़ के फोटोग्राफ पाँच से दस लेकर चले जाइए। इसके अलावा अपने लिए कुछ खाने पीने के स्नैक्स वगैरह भी ले जाते ले जा सकते हैं, बट आपको रास्ते में सब चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी, फूड वगैरह की किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको वहाँ नहीं होगी। और मेडिसिन आप लेकर जा सकते हैं क्योंकि मेडिसिन की प्रॉब्लम आपको हो सकती है, किसी को हिल एरिया में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो आप अपने साथ मेडिसिन ले जा सकते हैं। पेन किलर्स, गैस्ट्राइटिस वगैरह की मेडिसिन आप लेकर जा सकते हैं। अगर आप बीपी या हार्ट के पेशेंट हैं तो बहुत केयरफुली आप जाइएगा, और क्योंकि ऊंचाई बहुत ज़्यादा है नाथुला पास में, और अगर आप जीरो व्यू पॉइंट जाते हैं तो वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी भी आपको महसूस हो सकती है। तो टूर प्लान करने से पहले सब चीज़ें अच्छे से सर्च कीजिएगा, सोच कर समझ कर ही आप अपनी यात्रा पर जाइएगा, क्योंकि हम चाहते हैं कि आपको सही सलाह सही तरीके से मिल जाए, सस्ते में आपकी यात्रा हो जाए और किसी भी तरह की आपको परेशानी ना हो। यही मोटो रहता है M S vlogger YouTube channel का। वीडियो पसंद आई है तो उसको शेयर कीजिएगा सभी दोस्तों के साथ, सभी मित्रों के साथ। गैंगटॉक जाना चाहते हैं तो ये वीडियो थी आपके लिए, आपकी डिमांड पर। नेक्स्ट वीडियो भी आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छा जरूर लेकर आएंगे, कुछ अच्छी जानकारी के साथ। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। चैनल अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो भैया चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबाइएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें आने वाली वीडियोज़ के। तो शेयर कीजिएगा वीडियो को ज़रूर, क्योंकि आप शेयर नहीं करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।